हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे bajre ki khichdi और सर्दियों में इसका खाने का अलग ही मज़ा होता है और ये बहुत ही हेल्दी होती है और मैं दोनों तरीके आप लोगों को आज बताने वाली हूँ। ये बिल्कुल देसी तरीका भी जो गांव में मतलब एक्चुअल में ये बनता है दादी नानी के टाइम से कभी से भी, और जो आज के माॅडर्न ज़माने में भी बनाते हैं वो तरीका भी। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। तो गाइज ये जिसमें ये बाजरा डाल रखा है ना, इसको बोलते हैं उखल, उखल बोलते हैं। आप हमाम दस्ता भी ले सकते हो अगर आपके पास हमाम दस्ता है तो। और इसमें ये हाफ के जी बाजरा डाला है और अब थोड़ा सा इसमें ज़रा सा पानी डाल के, जल ज़रा सा मतलब एक घूंट जैसे पानी डालेंगे। ये देखो एक चलू में ही पानी लिया है, इतना सा पानी डाल के थोड़ा सा गीला करना है और बस दो से तीन मिनट के लिए इसको ढक के रख देंगे रेस्ट के लिए, दो से तीन मिनट के लिए ओनली। तो देखिए अभी इसको कैसे कूटा जा रहा है और जिसे कूट रहे हैं ना इसको मुसल बोलते हैं और ये हमारे मम्मी जी हैं। मम्मी जी हमारी ये कूट रही हैं और इसको ये, मम्मी जी नहीं, हम मतलब पूरा परिवार तब इकट्ठा होते हैं ना हम, तो सब इंजॉय करते हैं, सब इसको बारी बारी से थोड़ा थोड़ा कूटते हैं और मज़ा आता है मतलब ये करने में, है ना। अगर जैसे आपको, अ, कम बनाना है और ये सब आपके पास सुविधा नहीं है और हमाम दस्ता भी नहीं है आपके पास, तो आप इसको मिक्सी में भी ले सकते हो और दो चार आदमी के लिए आप सिर्फ एक कटोरी बाजरे से इसको आप बना सकते हो। तो इसको अभी देखो हम थोड़ा सा ही कूटेंगे, ज़्यादा बिल्कुल भी नहीं कूटेंगे। थोड़ा सा कूटने के बाद क्या करना होता है ना, इसकी जो स्किन होती है ना बाजरे की, उसको निकालना होता है। और उसको निकालने के लिए बस इतना सा हल्का कूट के और फिर हम वो जो छाछ रखा है जिसको सूप भी बोलते हैं आप लोग, उससे इसको फटक लेते हैं। अभी ये देखो अभी ये हो गया है, अभी इसको निकाल देंगे और ये अभी इसको फटकेंगे। फटकने से क्या होता है ना, जो बाजरे का कड़वापन होता है ना वो नहीं रहेगा और एक इसमें ना बहुत ही यमी सा टेस्ट आता है, एक जो खिचड़ी में ना वो एक स्वाद ना उभर के आता है। देखो पहले चीज़ें क्यों टेस्टी ज़्यादा बनती थी, हम बार-बार बोलते हैं ना कि चूल्हे की या फिर जो हमारा हारा होता है न, जो उपले से बनाते हैं, उसमें उपले लगा के बनाते हैं चीज़ें, वो क्यों टेस्टी बनता है। एक तो वो धीरे बनता है, स्लोली स्लोली, और पहले के लोग ना हर खाने में बहुत, अ, प्यार भी डालते थे और मेहनत भी डालते थे, और आजकल हम क्या है फटाफट करते हैं, तो देखो टेस्ट में वो ये तो फ़र्क आ ही जाता है। और जो धीरे धीरे पकेगा तो वो तो मीठा होता ही है, चाहे वो फल हो, आप फल को भी आप तुरंत पकाओगे तो उसमें वो टेस्ट नहीं आएगा और जो पेड़ पे नेचुरल तरीके से पकता है उसमें अलग ही टेस्ट होता है। तो देखो ये हम इसकी जो स्किन होती है ना, इसको ये पूरा निकाल रहे हैं और वो जो नीचे रखा है जिसमें डाल दे रहे हैं वो तसला है, ताकि नीचे जाएगा वेस्ट नहीं होएगा। इसको हम पशुओं में, पशुओं के सामने भी डाल देंगे। तो अभी क्या किया हमने, इसको वापस से उसी उखल में डाल दिया है। ऐसे ही सेम प्रोसीजर आपने मिक्सी में करना है। तो देखो अभी कभी कोई कूट रहा है, कभी कोई कूट रहा है, हम ऐसे ही खूब इंजॉय करते हैं। और इसको अच्छे से मतलब बिल्कुल बारीक भी नहीं करना होता है, इसको आटे जैसा फॉर्म नहीं करना है हमने, थोड़ा दरदरा रखना है, है ना। तो तब तक ये हमारा दरदरा होगा, तब तक हम इसको ऐसे ही कूटते हैं और बहुत टाइम नहीं लगता है, पाँच से सात मिनट इसको मैक्सिमम कूटने में टाइम लगता है। तो बस अभी हम सब बारी बारी से कूटेंगे। एक मतलब हमारे लिए एक ये इंजॉय भी होता है और खाने को भी मिलता है और ये धीरे धीरे पकती भी रहेगी हमारी खिचड़ी भी। तो खिचड़ी भी पकाएंगे हम <laughs> और इस मज़े भी करेंगे, मतलब ये वाली बात है। तो ये देखो कितने अच्छे से इसमें बहुत ही इजी तरीके से ये कुट रहे हैं, ठीक है। और सेम आप मिक्सी में करोगे तो आपके एक या दो मिनट लगेंगी, तो उसमें भी आपको बिल्कुल आटा नहीं बनाना है। ये देखो मैंने दिखाया है आपको, ऐसा सा आपको बस रखना है इसको, बहुत बारीक बिल्कुल भी नहीं करना है। ये हमारा हो गया है, ये देखो, है ना, ऐसा हमें करना है। तो ये हमने अभी निकाल लिया है। और तब तक हमने क्या किया है ना, इस बीच में हमने पानी गर्म करना हारे पे रख दिया है। ये देखो इसमें क्या-क्या डलेगा, थोड़े से एक मुट्ठी चावल और एक मुट्ठी ही चने की दाल, ये भी हम इसमें डालेंगे इसके टेस्ट को और ज़्यादा बढ़ाने के लिए। और ये हमने पानी पहले से ही गर्म करने के लिए हम अभी चढ़ा दिया है और इसी में साथ में हमने दाल और चावल को डाल दिया है और साथ में ही यहाँ पे हमने नमक भी डाला है और ढक दिया है। तब तक ये हमारा पानी उबल जाएगा। तो देखो ये पानी हमारा अच्छे से उबल गया है। अभी हमने ये जो मथने वाली, जो हाथ से मथने वाली मथनी होती है ना, वो भी ले ली है। और ये सारा हमने इसमें जो बनाया था दरदरा हमारा बाजरा, वो डाल दिया है। और ये देखो मथनी से मथ रहे हैं ताकि इसमें गुठलियाँ ना पड़ जाएं। ये आपको शायद अंदर का ठीक से दिखाई नहीं दे रहा होगा क्योंकि ये उपले नीचे लगे हैं, उपले की आंच है ये, उपले की आंच में ये धीरे धीरे पकेगा तो उसका धुआं भी आता है और इसमें भी ये गर्म पानी है तो भाप निकलती है, तो ये कैमरे में अच्छे से कैप्चर नहीं हो रहा है इसकी अंदर की तस्वीर। तो ये मथनी से मथ रहे हैं ताकि गुठलियाँ ना पड़े।
और देखो पानी कितना डाला है ना, हाफ़ के जी बाजरे के लिए हमने ये दो से ढाई लीटर पानी डाला है, ताकि ये धीरे धीरे पकेगा। और ये देखो अभी हमने इसको साफ़ कर दिया, अभी कड़छी से अच्छे से हम इसको चला देंगे, जो हमारा चमचा होता है उससे अच्छे से, और चलाते रहना है इसको बीच बीच में आपने ऐसे ही। और इसको बनने में ना जो हारे पे बनाते हैं, हारे पे ये धीरे धीरे बनती है, करीबन लग जाता है एक घंटा इसको आराम से, मतलब इसको रख देते हैं, बीच बीच में जाके चला देते हैं और दूसरा काम हम अपना करते रहते हैं। तो मतलब बहुत ही एक इजी और बहुत ही आसान सा प्रोसीजर है, बट ये खाने में बहुत ही हेल्दी होता है, बहुत ही हेल्दी होता है। और इसको फिर घी लगा के खाते हैं, पहले तो गरम-गरम खाते हैं घी लगा के। और पता है लोग इसको नेक्स्ट डे भी खाना बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं। खासकर मैंने गांव में देखा है, हम नहीं खाते बट मैंने देखा है इसको गांव में बहुत ज़्यादा लोग अगले दिन सुबह खाते हैं लस्सी के साथ, यानी कि छाछ के साथ। तो देखो ये हमारी बनके तैयार हो गई है और ये ना बहुत ही टेस्टी है। अभी हम इसको पहले डालेंगे और पहले इसको गरम-गरम घी के साथ हम लोग खाना पसंद करते हैं इसको। तो आप जैसे खाना पसंद करते हो आप वैसे खाना, बट आप घी के साथ एक बार खा के देखना, ये बहुत ही टेस्टी लगेगी। और चम्मच की बजाय इसको हाथ से खाना आप, ये मतलब मैं सजेस्ट करूँगी, क्योंकि हाथ से इसमें एक अलग ही स्वाद आता है। और फिर बनाते हैं गोजी। और गोजी क्या होती है ना गाइज, गोजी होती है जो हमारी लस्सी होती है ना, उसमें थोड़ा सा दूध ऐड कर देते हैं और उसको अच्छे से मिक्स कर देते हैं, वो होती है गोजी। तो ये गरम-गरम घी के साथ खाएंगे। और देखो अभी ठंडी हो गई है, थोड़ी बच गई है, अभी ये हम गोजी डाल रहे हैं इसमें और गोजी के साथ इसको मिला के खाएंगे और हाथ से खाएंगे, इसमें बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। तो गाइस हमारी खिचड़ी बाजरे की कैसी लगी आप लोगों को? अगर अच्छी लगी है तो लाइक शेयर और एक प्यारा सा कमेंट कर देना। चैनल पे न्यू है तो सब्सक्राइब कर लेना।